जैसा कि हमने पिछले वीडियो में जाना कि योजना समिती समस्याओं की प्रात्मिक्ता तैकर के उनके निवारन सुनिश्चित करेगी पर इससे काम शुरू हो सकता है? नहीं, समिती के द्वारा तैयार की गई इस सुची को ग्राम सभा में रखकर उसे मनजूर कराना काफी ज़रूरी है तो आईए जानते हैं कि योजना समिती द्वारा तै किये गए समस्या के समाधान की प्रात्मिक्ता सुची को ग्राम सभा में रखकर कैसे अंतिम रूप दिया जाए? योजना समिती द्वारा समस्या के समाधानों की प्रात्मिक्ता सुची तैयार होने के बाद उस सुची को ग्राम सभा में रखकर जाएगा ग्राम सभा में इस प्रात्मिक्ता सुची पर ग्राम सभा के सदस्यों द्वारा विचार विमर्ष होगा अगर गाउं के किसी भी सदस्य के पास बहतर सुझाव है तो वो अपना सुझाव ग्राम सभा में रख सकता है ग्राम सभा में विचार विमर्श और सारे लोगों की राय जानने के बाद योजना समीती द्वारा तै किये गए समस्या के समाधान की प्राथमिक्ता सूची को ग्राम सभा मनजूर करेगी अब ग्राम सभा के द्वारा इस सूची को मन्जूरी मिल जाने के बाद पंचायत को इन समस्याओं के निवारन के लिए वितियस रोत और अन्य संसाधनों की आवश्यक्ता पड़ेगी और इसके लिए पंचायत को प्रयास करने पड़ेंगे जी हाँ अब पंचायत के सामने सबसे बड़ा प्रश्न यही होगा कि ग्राम पंचायत जरूरी संसाधनों की विवस्था कैसे करें तो इस प्रश्न का उत्तर हम हमारे अगले वीडियो में देखेंगे आभार